Hello friends, welcome back to my channel Rekha's Small World. कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे और होली मना रहे होंगे, मस्त होंगे। तो आज सुबह की हो, होली का सुबह है। आज सुबह सुबह मैं सबसे पहले जो thandai का मैंने मिक्स किया था मिक्सचर ना, उसको मैं पीस ले रही हूँ। ये सुबह का काम है। मेरा सबसे पहले चाय चढ़ाई हूँ और ये पीसने का काम कर रही हूँ, क्योंकि ये पीस करके मैं दूध बना करके रख लूँगी, मिक्स करके एक साथ रख दूँगी फ्रिज में। फिर अगर जो भी गेस्ट आएंगे उनको मैं देती जाऊँगी। तो ये सुबह का ये जो पहला जो मेरी तैयारी है thandai की, वो रेडी हो जाता है। और हस्बैंड अभी गए हुए हैं, चाय पी लिए हैं वो, और गए हुए हैं मटन लाने के लिए। तो ये मैं मटन का मसाला बनाने वाली हूँ। तो इसके लिए ये मैं thandai का पाउडर पहले मैं ये बना ली, पाउडर नहीं सॉरी मिक्सचर। इसको ना बस चीनी के साथ घोल ली हूँ, पीस ली हूँ मैं, थोड़ी सी मैंने चीनी डाला है इसमें। और इसके बाद फिर दूध को मैं थोड़ा सा चीनी डाल करके उबाल लूँगी और उसमें ये thandai का जो मिक्सचर है वो डाल दूँगी। और एक लीटर दूध का ही मैं thandai बनाऊँगी, ज़्यादा नहीं बनाऊँगी। और उसके बाद ये रेडी हो जाएगा और मैं फ्रिज में डाल दूँगी। तो बार बार बनाने का झंझट जो है वो ख़त्म हो जाएगा। जो भी आएंगे उनको मैं ग्लास में डाल करके तुरंत ही दे सकती हूँ। ये मेरा thandai रेडी हो जाएगा। और उसके बाद मैं जैसे ही हस्बैंड मटन लेके आएंगे ना, फिर मटन का प्रिपरेशन करूँगी। जी मटन लेकर के आ गए हैं और मैं ये मटन का मसाला तैयार कर रही हूँ। पहले मटन को मैंने धो करके अच्छे से उसका पानी अच्छे से निकाल दिया है। और ये मैं लहसुन, अदरक, जीरा, धनिया, काली मिर्च और लाल मिर्च डाल रही हूँ। इसको मैं अच्छे से बारीक पीस लूँगी। और फिर देखिए मैं क्या करती हूँ, पीसने के बाद इसको अच्छे से जो मटन मैंने धो करके रखा है उसमें इसको मिला दूँगी और थोड़ा सा उसमें तेल डाल दूँगी, हल्दी डाल दूँगी और इसको मटन में अच्छे से मिक्स करके उसको मैरिनेट, मैंने समझिए मैरिनेट कर दूँगी उसको। और जब तक प्याज वगैरह काटूँगी तब तक ही मैरिनेट होता रहेगा। और इस मिक्सचर को अच्छे से मैं मिला विला के ढक दूँगी और मैं उधर प्याज काटने की तैयारी करती हूँ। जो मटन का मेन है ना, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। सारे मसाले जो है ना वो अंदर तक चले जाते हैं। नमक वगैरह सब मैंने अभी ही डाल दिया है और बस इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी। इतनी भीड़ थी ना मटन शॉप में, इतनी ज़्यादा भीड़ थी कि मतलब देखिए मटन को काट करके भी नहीं दिया है अच्छे से। और हस्बैंड छः बजे सुबह में गए थे और साढ़े सात में आए थे, जबकि दो तीन जगह ये गए, बोले कहीं भी मतलब भीड़ कम नहीं थी, हर जगह उतनी ही भीड़ थी। और अभी मैं मटन को मैरिनेट कर दी हूँ, प्याज भी काट ली हूँ और इधर मैं मटर का छोला बना रही हूँ, हरे मटर का, तो उसकी तैयारी कर रही हूँ। और साथ साथ में मैं malpua के लिए मैंने दूध को पहले कल गाढ़ा कर लिया था, उसमें मैदा मिला मिला के हल्का हल्का मैदा मिला रही हूँ malpua के लिए और धीरे धीरे मिक्स करके मालपुआ का मिक्सचर भी रेडी कर रही हूँ, इधर मैं छोला भी बना रही हूँ। इधर मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया है pua के लिए, क्योंकि pua तलने में ना बहुत टाइम लगता है मालपुआ बनाने में, या किसी भी तरह का pua, नॉर्मल pua भी जो होता है, तो मैं इसमें तो एक घंटा लग ही जाएगा। तो इसलिए मैंने आ, साथ साथ में एक एक ताव पे सब्जी चलती रहेगी और दूसरे ताव पे, और ये मैंने देखिए कढ़ाई चढ़ा दिया है और मीट के लिए, और इसमें मैंने सरसों तेल डाला है कढ़ाई में, और इसमें जीरा और तेज़पत्ता का फ़ोरन डाल के प्याज डाल दी हूँ। प्याज को मतलब फ्राई होने में ना दस मिनट आराम से लग जाएगा। और मेरी जो pua है वो बिल्कुल रेडी हो गई। सारा pua जो प्रिपरेशन करना था मुझे मैंने कर लिया है। मैं चावल चढ़ा दी हूँ क्योंकि हस्बैंड भी बोल रहे थे कि चावल खाएंगे साथ साथ में pua और पूड़ी और चावल साथ में खाएंगे। तो मैंने चावल, मैं सारा कुछ सोच रही हूँ सुबह सुबह बना करके काम ख़त्म करूँ, फिर शाम में थोड़ा रेडी वगैरह हो करके निकलूँगी भी, और लोग भी अगर आएंगे तो आएंगे ही। वैसे इस पर मेरे अपार्टमेंट में बहुत लोग नहीं हैं, चले गए हैं, मतलब बहुत लोग मैं बोल सकती हूँ कि जो हमारे ग्रुप में रहते हैं, जो हम लोग मेनली दस पंद्रह लोग हैं, उसमें से बहुत लोग नहीं हैं। ऐसे तो हैं रेंटर वगैरह, जिससे हमारा उतना मतलब इंट्रैक्शन नहीं होता है, बट जो मेन थे वो चले गए हैं, तो बहुत ज़्यादा निकलना नहीं होगा। दीदी के घर जाऊंगी, दीदी आएगी तो आएगी। ये मैंने प्याज को अच्छे से सब कुछ फ्राई करके मटन को पूरा जब फ्राई हो गया, रेडी हो गया, तो मैं इसको कुकर में डाल करके पलट ले रही हूँ। और उसमें कुकर में मतलब बिल्कुल सिम कर दूँगी और इसको स्लो कुकिंग करूँगी ताकि इसका जो टेस्ट है ना वो अच्छे से उभर करके आए। और बस पानी डाल करके इसको बंद कर दूँगी, बिल्कुल सिम कर दूँगी हीट को। और सचमुच ना ये मटन आज इतना अच्छा बना था होली के दिन कि क्या बताऊँ आपको। देखिए बच्चे रेडी हो रहे हैं होली के लिए, ओजस तो खेल करके भी आ गया और मुस्की होली खेल करके नहा लिया, अब ये खाना खा रहा है। मतलब ग्यारह बजे तक सुबह में लोग हल्का हल्का कुछ कुछ नाश्ता करके चला गया था, और अब बस मटन देख करके इन लोग की भूख भी तेज़ हो गई है। और ये सब एक एक तो था फर्स्ट जो इसका टर्म था होली का वो पूरा हो गया, रंग खेल लिया पूरी तरह से, ओजस भी रंग खेल करके आ गया है। अभी ग्यारह के करीब बज रहे हैं और बस अब इन लोगों को तेज़ भूख लगी है। सुबह में कुछ कुछ खाया था, जैसे जो भी पापड़ी चाहिए ये सब खा के चला गया था। और बस अभी देखिए दोनों की भूख जो है बिल्कुल तेज़ हो गई है। सच में थोड़ा लेट हो गई तो मैं नहाई भी नहीं हूँ। और आप लोगों को ही पता है, जैसे कि मैंने पहले भी ब्लॉग में बताया था कि मेरी मेड नहीं आ रही है, तो उसका भी अलग से काम है। तो फ्रेंड वीडियो को लास्ट ज़रूर देखिएगा। और मैंने होली के दिन क्या क्या बनाया, देखिए मैंने हस्बैंड को ना ये झंगरी छीलने के लिए लगा दिया, इसमें बहुत टाइम लगता है। और झंगरी छील छील करके ये परेशान हो रहे थे, गुस्सा भी कर रहे थे, लेकिन छीलना तो पड़ेगा। बस अब मैं नहा वहा ली हूँ, सबको खाना वाना दे करके ये पूजा करने जा रही हूँ। आज फूल बहुत अच्छे अच्छे खिले थे, अड़हुल भी था, अपराजिता भी था, गेंदा भी था, सब खिल गया था।
और बस अब ये खाना वाना खा ली हूँ। इन लोगों को पापड़ी चाट खाने का मन किया है तो मैंने मटर तो पहले ही सुबह बना लेता है, बस अब ये चाट रेडी कर रही हूँ। तो चाट के लिए सबसे पहले पापड़ी को मैं नीचे रखी हूँ, उसके ऊपर मैं जो मटर का छोला बनाई हूँ वो डाल रही हूँ। और इसके बाद इसके ऊपर मैं प्याज, टमाटर और धनिया पत्ता और हरी मिर्च डाल दी हूँ। फिर चाट मसाला, उसके बाद काला नमक, उसके बाद दही, और दही डालने के बाद इसमें थोड़ा सा मैं हरा धनिया डालूँगी। और फिर हरा धनिया की और हरा धनिया और पुदीने की चटनी, जिससे मैंने हरा धनिया, पुदीना, थोड़ा सा हरी मिर्च और तेल और नींबू ढेर सारा डाला है। और बस ये हरे धनिया की चटनी तैयार हो गई। फिर इमली की चटनी भी मेरे चैनल पे इमली की चटनी की रेसिपी पड़ी हुई है, अगर आप चाहें तो देख सकते हैं उसको। और बस इमली की मीठी चटनी डाल करके ऊपर से सेव डाल करके हमारा जो चाट है वो तैयार हो गया। ये भी बहुत टेस्टी बना था और थोड़ा सा डिफरेंट था कि जिसके घर भी जाइए ना तो फिर वो छोला जो बनता है काबुली चना का, उसी का चाट खाने को मिलता है। इसलिए मैंने हरे मटर की चाट बनाई, थोड़ा डिफरेंट भी था और बहुत टेस्टी लग रहा था। इसके बाद वो मैंने जलेबी की भी प्रिपरेशन करना था। जलेबी के लिए मैंने जो dahi vada का जो बैटल था ना उड़द का, उसको मैंने थोड़ा सा रख लिया था। उसमें मैंने थोड़ा सा चावल का आटा मिला दिया है कुरकुरापन के लिए और हल्का सा फूड कलर डाला है येलो कलर का, मेरे पास ऑरेंज कलर नहीं था। उसके बाद अच्छे से मैंने इसमें भर लिया है इस बॉटल में और उसके बाद बस जलेबी को तल लेना है। और मालपुआ का जो मैंने तैयार किया था सीरा वो तो है ही, उसी में इस जलेबी को डाल दूँगी। और हमारे जलेबी भी, ये भी बहुत टेस्टी बना था, मैं क्या बताऊँ, जिनको भी खाए खिलाए ना वो बहुत तारीफ़ कर रहे थे, मेरी दीदी, ओजस और भी लोग। आ, तो इसमें मैंने थोड़ा सा रबड़ी डाल दिया ऊपर ताकि वो जो मीठा है ना उसको कट कर दे वो। तो भी बहुत टेस्टी बना था। इसकी रेसिपी भी मैंने अपने चैनल पर डाल दी है, अगर आपको देखना होगा तो ज़रूर देखें। ऐसे तो मैं बता ही दे रही हूँ। इसे मैंने उड़द दाल और चावल का आटा मिलाया। उड़द दाल का मतलब जो अनुपात है वो चार और इसका एक रखिएगा, फोर बाई वन। और बस इसको अच्छे से मिला करके इसको कुछ नहीं करना है, डाल करके डब्बे में या पॉलीथीन में जैसे भी आप जलेबी बनाना चाहें बस उसको डाल कर सीरा में बस देख लीजिए रेडी हो गया। और ये मैंने शाम का जो सजावट था देख लिए, जो अबीर वगैरह मैंने रख दिया ताकि मेहमान आए तो बार बार इधर उधर जाना जाना पड़े। और ये देखिए मिली वगैरह आई थी तो मैंने फ़ोटो तो नहीं खींचा था, मिली का फ़ोटो मैं डाल रही हूँ। मैं गई थी ऊपर में दो दिन दो तीन घरों में बस। तो thank you. आज का ब्लॉग कैसा लगा ज़रूर बताइएगा।